असलालेकुम दोस्तों नर्गिस प्लावर के एक ओने वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत हैं दोस्तों आज जिस फ्लावर के बारे में हम आपके साथ डिसकस करने वाले हैं ये मेरा वन अफ दे मॉंस्ट फ्येवरिट फ्लावर है और इस फ्लावर को आप यकीन नहीं समझते होंगे क्योंकि इसके बारे में मैंने बहुत सारी जानकारिया आपके साथ शेयर की है और इस वीडियो का बनाने का मेरा असली मकसद यह है कि मैं आपको दिखा सकूँ कि सिवाक्त जो टिप और ट्रिक मैं आपके साथ शियर करती हूं उसी टिप और ट्रिक के जरीए मैंने अपने टर्यस कारडन के लगे इस चमेली के फलावर में कितने सारे कलियां और फलावर्स खिले हुए हैं अगर आप यकीन मानिये मेरे टिप और ट्रिक्स को फॉलो करते हैं तो आप भी अपनी टेरिस गार्डन को हमारे टेरिस गार्डन की तरह ही हरा भरा और खुबसूरत बना पाएंगे। यकीन मानिये यह गमले में लगा हुआ फ्लावर इतना जादा ग्रोथ करता है कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे कि इस फ्लावर की जो ग्रोथ है वो सिर्फ गमले में हो रही है मुझे जरूरत नहीं पड़ती है अपने गार्डन में इन प्लांट्स को लगाना क्योंकि मैंने टरिस गार्डन पर हुई ही इन सभी फ्लावर को लगा रखा है अपने टिप और ट्रिक्स के साथ तो आप भी अपने गमले की मिटि हार दो महीने में छे महीने में चेंज कीजिए और मेरी तरह ही अपने हेल्दी फ्लावर को देखने का आनंद प्राप्त कीए इस वक्त प्लावर्स को मेरे दबा देता है जसकी वजह से मैं हमेसे इसे चारती रहती हूँ और आप देख सकते हैं कि मेरा चुई मुई का जो प्लांट है वो मेरा फेवरेट प्लांट में से एक है क्योंकि इसके साथ जो भी बच्चे मेरे रिलेटिव के आते हैं वो काफी ज़दा इ प्लावर्स से सजवाईए और देखिए कि आपके खुबसूरत से घर को कैसे आपका टेरिस गार्डन जन्नत बना देता है तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि इस वीडियो को आप काफी ज़्यादा लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हम बहुत ही ज़्यादा म समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू